हेलो डियरी स्टुडेंस अब सरश्वती इंगली सेगेड में ओनलाइन क्लासेच ओनलाइन क्लासेच के अंदर बच्चो अभी जो मैं आपको सीखोंगा वो हैं चर्चे चर्खा या चटनी अब हम सीखेंगे चर्चे चर्खा और चटनी ओके अभी हम क्या लिखना शीक रहे हैं चर्चे चर्खा चर्चे चमच या चर्चे चटनी ओके बच्चो दिखना श्टार कीजिए सबसे पहले मैं आपको पिक्चर दिखा देता हूँ सर्खा खा देखे बच्चो ये हैं अमारा सर्खा चर्खा देखे ये क्या है चर्खा पुराने समय में महात्मा गांधी जो हैं चर्खे के दुआरा दागा निकाल के कपड़ा बनाने का काम करते थे ओके तो ये क्या है चर्च से चर्खा क्या है चर्खा और हमारा चर्चे चटनी भी होती है तो च अक्सर हम लिखना शीकर है देखे बच्चो चर्खा चर्चे चमाज और चर्चे चटनी कैसे लिखा जाता है सबसे पहले यह है नमबर फास्ट यहां से हमारा नमबर फास्ट सुरू होता है यह नमबर फास्ट फिर यहां से नमबर सुरू हुआ सेकेंड फिर यह हमारा नमबर थार्ड और यह फॉर्ड राइट इस प्रकार से लिखें फास्ट सेकेंड ओके और यह हो गया थर्ड यह हो गया फॉर्थ यह हमारा फॉर्स्ट सेकेंड थर्ड और फॉर्थ इस प्रकार से हमने क्या लिखा चर्चे चमाज ओके बच्चों यह बिल्कुल इजी है आपको सबसे पहले यह लाइन बनानी है फिर यहां से आपको पैंसिल उठाके यहां तक लेके जाना है फिर आपको स्टेट लाइन बनानी है फिर इसके उपर स्लिपिंग लाइन तो यह हमारा चर्चे चमाज बन गया बिल्कुल सिम्पल ओके इस प्रकार से बनेगे अब मैं एक और बना रहा हूँ देखे यह हमारा फास्ट और यह देखे यह फास्ट यह गया सेकेंड यह गया थार्ड यह गया फॉर विल्कुल सिम्पल है ना यह फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर लिखे इस प्रकार से लिखे फिस्ट है सेकेंड थर्ड फॉर यह चर्चे चमाज लिखें बच्चो अपनी कोपी में लिखें फार्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर फार्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर यह फार्स्ट यह सेकेंड यह थर्ड और यह हो गया फॉर तो अभी हम क्या लिखना सिख रहे है चर्चे सरखा लिखे बच्चो यहां पर और लिखें फस्ट सेकेंड और यह हो गया थर्ड यह हो गया 4 फस्स सेकेंड थर्ड 4 फस्ट सेकेंड थर्ड 4 यह हमारा चर्चे चर्खा या फिर चर्चे चमस या चर्चे चटनी वाला चब बन गया अब हम लिखेंगे सर्चे चाता क्या लिखेंगे सर्चे चाता ओके बच्चो अब हम लिखेंगे चर्चे चाता चाता भी बिल्कुल आसान तरीके से लिखा जाता है देखिए यह जो अक्सर आप सीख रहे हैं उसमें सावधा नहीं रिखे कोई भी अक्सर जो है वेवस्तित लाइन में लिखना चाहिए देखिए यह नमबर फार्स्ट ठीक है यह हमारा हो गया नमबर सेकेंड और यहां से नमबर हो गया थर्ड बिल्कुल हीजिया न और यह हो गया हमारा फॉर यह हो गया फाइब वापस समझा रहा हूँ देखिए बच्चो यह फर्स्ट फर्स्ट है और यहां से यह हो गया सेकेंड और यह हो गया थर्ड यह हो गया थर्ड हो गया और यह हो गया फॉर यह हो गया फाइब से चाता अभी हम सीख रहे हैं चाता चाता पिक्चर से आपको दिखा रहा हूं यह देखिए बच्चो चाता का पिक्चर और यह हैं देखिए इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं अंब्रेला यू-म्-B-R-E-L-L-A अंब्रेला विच में चाता तो यह रैंसेंजन में काम आती हैं बारिश के दिनों में धूप से बच्चने के लिए हम अंब्रेला का यूज्य कर सकते हैं तो यह हमारा चाता ओक अब हम लिखना सीखते है विल्कुल सिंपल है ये फिर्स्ट ये हमारा फिर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर फाइड इजी है ने बच्छा ये फिर्स्ट ये री क्या हो गया है सेकेंड थर्ड फोर योगे चर्चे चाता लिखें बच्छें अपने कोपने लिखें इस प्रकार से आपने चाता लिखना सीखा लिखें रैटिंग अच्छे आने चाहिए आराम से इजी ले लिखें ने लिखें ने लिखें को ने लिखें बच्छें I 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 इस प्रकार से हमने चाता लिखना सी का 1, 2, 3, 4, 5 इस प्रकार से हमने बच्चे कौन सा लिखना सी का चाता कौन सा चाता लिखे अपने कोपी में लिखे तो इस प्रकार से हमने चर्चे चर्चे चर्का, चटनी चाथा यह 3 अकसर हमने लिखना सी के आप अपनी कोपी में 3 अकसर चर्चे, चम्माष और चर्चे साथा अपनी कोपी में बच्चो राइटिंग आपकी नेट अनम क्लीन होनी छे अच्छी होनी छे यह हमारा चम्माष वाला च और उसके बाद में आमने लिखा चाहता ओके आपको यह सारे अक्सर अपनी फाइपलाइन की कोपी में अच्छी रैइटिंग में लिखे उनको याद करना है थाकि आप इंदी वर्णमाला जो कंप्लेट हो जाएगी फिर मात्रों का ज्यान होगा और आप आराम से किता पढ़ परस्ति धंग से करें और याद कीजिए और साम को जब भी टाइम मिले आपको सारा का सारा काम दिविजिन बूक के तोर पर वापस याद कीजिए वापस लिखे और समझेए